इतने प्याज में चार मैगी हम बनाएँगे।
सोच सोच के प्याज डालना होगा।
हम्म।
प्याज के बढ़ते दाम ने ऐसा रुलाया कि आम आदमी ने प्याज से ही दूरी बना ली है। पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में भी प्याज के बढ़ते दामों ने आम आदमी की कमर तोड़ दी। यहाँ प्याज 120 रुपए किलो मिल रहा है, जिसके चलते घर की महिलाओं ने प्याज से ही दूरी बना ली। ऐसे में पंजाब केसरी की टीम ने तेलियाबाग इलाके में रहने वाले एक परिवार की रसोई से प्याज के बढ़ते दामों की स्थिति जानने की कोशिश की। हमारे संवाददाता ने रिंकी गुप्ता और घर की दूसरी महिलाओं से बात की तो उन्होंने बताया कि बिना प्याज के उनके खाने के स्वाद पर बहुत फर्क पड़ा। वो दूसरी सब्जियों का तो ज्यादा उपयोग कर रही हैं, लेकिन प्याज सिर्फ गिनती के ही उपयोग कर रही हैं।
प्याज की महंगाई इस कदर बढ़ गई है, ये हम देखने के लिए रिंकी गुप्ता जी के घर पे आए हैं, जहां पर आज एक छोटी सी पार्टी है जो इनके अक्सर हुआ करती है। इस वक्त हम इनके किचन में हैं और आइए हम आपको दिखाते हैं कि आज जो पार्टी होने वाली है उसमें क्या-क्या चीज़ें बन रही हैं, किन-किन चीज़ों की मात्रा है और प्याज की कितनी मात्रा है। रिंकी जी, थोड़ा सा आप दिखाने का प्रयास करिए कि आप क्या-क्या आज बना रही हैं। आज क्या पहले बताइए कि किस किस प्रकार की आज पार्टी है।
ये आज हम लोग किटी पार्टी वगैरह जैसे करते हैं लेडीज़ लोग मिल कर के दस पंद्रह लोगों की हम लोग की महीने में दस पंद्रह लोगों की पार्टी चलती रहती है। और, और क्या है कि हम लोग आज दस पंद्रह लोगों को बुलाए हैं तो उन लोगों का खाना हम लोग को बनाना है। तो क्या करना है कि उसमें देखिए आप देख सकते हैं कि पूरी सारी सब्ज़ियाँ हैं यहाँ पे मगर प्याज की क्वांटिटी बहुत ही कम है यहाँ पे। तो क्या है कि ये प्याज इतना महंगा है कि हमारे मार्केट में तेलियाबाग में मिल भी नहीं रहा है।
हम्म।
तो हम लोग को जगतगंज से मंगाना हुआ। तेलियाबाग में सारी सब्ज़ियाँ मिल रही है मगर फिर भी हम लोगों को तो जगतगंज से प्याज मंगाना पड़ा है।
क्या भाव मिला प्याज आपको?
एक सौ बीस रुपये किलो।
एक सौ बीस रुपये किलो। तो आ, आज की जो पार्टी वो आप फीकी पड़ने वाली है या किस तरीके से उसमें किस तरीके?
जी। जी प्याज की वजह से तो आप देख सकते हैं कि सैलेड के लिए तो हम लोगों को ये मूली का ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ रहा है ठंडी में।
ठंडी में।
अब बताइए अगर अगर गर्मी रहता तो कहाँ से मूली मिलता? है वो तो सैलेड का हिस्सा काम कर जा रहा है वरना प्याज के बगैर तो सब फीका है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आप बताइए, आप अपना नाम बताइए।
मेरा नाम पिंकी है।
पिंकी जी, प्याज की मात्रा बहुत कम है आपके यहाँ सब्जी में, किस तरीके से पार्टी होगी, क्या स्वाद रहेगा पार्टी में आपका?
हम्म। बस प्याज में सल ओ, सो डिनर में सलाद नहीं रहेगा और दो प्याज़ा बनाना तो उसमें प्याज नहीं रहेगा।
हम्म, हम्म, दो प्याजा में प्याज नहीं रहेगा तो आ, कैसे पार्टी होगी फिर?
प्याज नहीं रहेगा।
फीका पड़ जाएगा और जो प्याज का प्याज के बिना जो टेस्ट है सब्जी का वो कहीं ना कहीं अधूरा रहेगा, तो कैसे उसको पूरा करेंगे और महंगाई के बारे में क्या ख्याल है आपका?
हम्म।
प्याज किस तरीके से महंगा हो रहा है, कैसे कंट्रोल होगा?
अब हम इसमें हम क्या बता सकते हैं कि प्याज कि महँगाई कैसे कंट्रोल होगी। अब तो वो सब सरकार को ही करना पड़ेगा। हमको लगता है गोदाम पे सड़ रहा होगा प्याज, क्योंकि इतना जो हिसाब से प्याज खपत हो रही थी, इतना प्याज नहीं है, गरीब तो बिल्कुल नहीं खाएँगे और हम लोग भी है तो कमी क्वान्टिटी में खाएँगे। तो इसीलिए हमको लगता है कि सारी प्याज अगर उत्पादन हो रही तो गया कहाँ प्याज? सब गोदामों में सड़ रही होंगी। ये तो सरकार ज़िम्मेदार है।
तो बिल्कुल इनका कहना है कि प्याज गोदाम में सड़ रही है, सरकार कुछ करे, लेकिन आपको दिखाते हैं कि जब ये सब्जी बनकर तैयार होगा उसके बाद क्या टेस्ट होगा, जो यहाँ पर गेस्ट आने वाले हैं उनको कैसी सब्जी लगेगी, उनकी पार्टी कैसी होगी, ये हम आपको सब्जी बनने के बाद फिर दिखाते हैं।
रिंकी की माने तो जब उनके घर में ये हाल है तो गरीबों के घर तो प्याज का इस्तेमाल ही बंद हो गया होगा। ये स्थिति रही तो सबके घर से प्याज गायब हो जाएगी।
अभी आपने देखा कि किचन में किस तरीके से सब्जियाँ बनाई जा रही हैं, लेकिन प्याज कितना कम है। फ़िलहाल डिश बनने में थोड़ा समय है, लेकिन हम अभी बात करेंगे इनसे, डिस्कशन करेंगे कि प्याज का जो रेट है कितना होना चाहिए, किस तरीके से महंगाई पे काबू करना चाहिए, सरकार से क्या इनको उम्मीदें हैं, क्या इनको सरकार से कहना है। सबसे पहले हम बात करेंगे रिंकी जी से। रिंकी जी, जो प्याज है कितना इम्पोर्टेंस है लाइफ में?
प्याज़ तो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है खाने में, क्योंकि प्याज़ से ही स्वाद आती है। अगर प्याज़ ना पड़ा तो वो सारी चीज़ें फीकी पड़ जाती हैं और प्याज़ का ये रेट इतना हाई है कि हर एक चीज़ में डालना पॉसिबल नहीं होता है। जिसमें हम लोग बचा सकते हैं उतना प्याज़ को बचाते हैं ताकि दूसरे में जितना ज़रूरत है उतना ही डालें, बहुत ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हैं। और डॉक्टरों का भी कहना है कि प्याज़ जैसे चोट पे और क्या खाने में और गर्मियों में लू में कितना इम्पोर्टेंट होता है कि बीमार ना पड़े और प्याज़ खाने से लू नहीं लगती है। तो चोट पे जैसे हो गया तो हल्दी प्याज़ लोग बांधते हैं, तो वो सब पे ज़्यादा ये सब पे तो हम लोग को थोड़ा सा रोक लगाना ही पड़ जाता है, क्योंकि इतनी महँगाई हो गई है, इतने प्याज़ ज़्यादा मतलब हो गया है। तो ये जितना ये सब गोदामों में प्याज का स्टोर सब लोग करके रखे हैं, क्योंकि खेती तो उतना ही हो रही है, उसमें तो कोई कमी नहीं है, वो तो किसान लोग तो पूरी खेती कर ही रहे हैं, उतना तो प्याज तो आ ही रहा है। लेकिन वो ये लोग गोदाम में स्टॉक करके रख देते रहे, क्योंकि महँगाई में वो लोग निकाल रहे हैं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा लेंगे ही, उनको प्रॉफिट होगा और गरीब इंसान एकदम प्याज नहीं खा पा रहा है।
हम्म,
तो ये सारी चीज़ें लोगों को दिक्कत हो रही है। एकदम मिडिल क्लास वाले लोग तो और भी कम, और जो वर्किंग वुमेन्स वो लोग होते हैं वो लोग कैसे चलाएँगे अपने परिवार को, कैसे प्याज का यूज़ कर पाए, वो लोग तो बिल्कुल भी नहीं कर पाते हैं।
हम्म,
हमारे सर्वेंट मेड ये लोग हैं, ये लोग तो बिल्कुल भी प्याज का यूज़ भी नहीं करते हैं।
हम्म, बिल्कुल। आपका क्या कहना है, आप क्या चाहते हैं, गवर्नमेंट किस तरीके से इस पे काबू कर सकती है या क्या आप लोगों की डिमांड है?
हम लोग का डिमांड है कि प्याज मतलब जल्द से जल्द वो रेट उसका कम हो, रेट उसका कम हो और जो गोदामों में सड़ रहे हैं वो गोदामों से निकले।
और जो ये हर साल का जो ये नियम बन गया है कि प्याज महँगा पे महँगा होते जा रहा है हाँ हाँ प्याज निकल रहा है तो ख़राब भी हो जा रहा है।
प्याज निकल रहा है तो ख़राब भी थोड़ा आ रहा है।
आखिर स्टोर में आप स्टोर क्यों कर रहे हो? गोदाम में उसको स्टोर कर क्यों कर रहे हो? दाम बढ़ाने के लिए, पैसा एक्स्ट्रा कमाने के लिए, जो सड़ जा रहा हो तो सड़ जा रहा है, फेंका जा रहा है। तो उस, उससे तो आपको फ़र्क तो पड़ नहीं रहा है कि हाँ भैया उससे मतलब मेरा मतलब खाने की चीज़ वेस्ट हो गया। नहीं, बस आपको पैसा चाहिए। तो सरकार से हम ये कहते हैं कि हर साल प्याज क्यों बढ़ता है? क्यों गोदामों में स्टोर किया जाता है?
इनका कहना है कि जो भी स्टोर किया जाता है प्याज, उसको रिलीज़ किया जाए ताकि वो मार्केट में जाए और मार्केट में जब प्याज रहेगा तो महंगाई पे अपने आप काबू किया जा सकता है। जी अपना नाम बता दीजिए।
मेरा नाम सविता है।
सविता जी, क्या कहना चाहेंगी, प्याज की जो महंगाई है उस पर आपका क्या राय है?
प्याज़ तो इतना महँगा है कि हर चीज़ में सोच सोच कर डालना पड़ रहा है। हम सरकार से यही कहना चाह रहे हैं कि प्याज़ जल्द से जल्द दाम उसका कम करें। बहुत दिक्कत हो रहा है। जहाँ एक डालना है, दो डालना है, वहाँ आधा डालो। किसी में डालो ही मत। सब्ज़ी का टेस्ट नहीं अच्छा हो रहा है। यही सब दिक्कत है।
रेट कम होना चाहिए।
सरकार से क्या डिमांड है आपकी?
सरकार से मेरी ये डिमांड है कि जल्द से जल्द प्याज़ का रेट कम करें। बहुत परेशानी और बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
प्याज तो इतना महँगा हो गया है कि किसान ही लोग उगाते हैं और उन्हीं लोगों को ही खाने को नहीं मिलती है, क्योंकि उन लोग क्या खाते हैं, रोटी, प्याज और मिर्चा, यही नमक रोटी ही खाते हैं ना वो। फिर भी अब उन लोग उगाते हैं, उन्हीं लोगों को खाने को नहीं मिलता। इतनी महँगाई हो गई है कि वो लोग खाएँ कि बेचें, क्या कर सकते हैं वो लोग। इसीलिए उन लोगों को कितना दिक्कत हो रहा है, उन लोग खाने को तरस रहे हैं, क्योंकि पूरी साग सब्ज़ी तो उन लोगों को मिल भी नहीं पाती है। अब प्याज के सहारे वो लोग खाते हैं तो प्याज इतना महँगा, अब वो लोग बेचेंगे या खाएँगे, तो यही सब चीज़ें हैं। अब पे।
वो तो कम रेट में बेच रहे हैं ना, वो तो कम रेट में दुकानदार को बेच रहे हैं और वो जा जा के स्टोर कर दे रहे हैं गोदामों में। गोदामों में स्टोर कर रहे हैं उसको दुगना तिगुना चौगुना दस गुना भी आप बोल सकते हो। इतने में रेट में वो बेच रहे हैं और किसान को क्या मिल रहा है? कुछ नहीं, ना के बराबर। वो तो हमको लगता है कि पाँच रुपये किलो खरीदते होंगे उनसे और आज बेच रहे हैं एक सौ बीस रुपये किलो।
तो इनका कहना है कि किसान जो हैं खेतों में काम करते हैं, लेकिन वो रोटी प्याज खाकर ही काफ़ी तंदुरुस्त रहते हैं और ऐसे में जब प्याज इतना महंगा रहेगा, किसान उगा नहीं पाएंगे, तो उनको काफ़ी दिक्कतें, समस्याएं होंगी और वो वो समस्या जो आम जनता है, आम जनता को भी उस समस्या से दो चार होना पड़ रहा है। और इनको उम्मीदें हैं कि सरकार जल्द से जल्द प्याज पे, प्याज के रेट पर काबू कर सकती है। काशीनाथ शुक्ला, वाराणसी, पंजाब केसरी टीवी।